बीजापुर की, जहां पे भैरमगढ़ थाना क्षेत्र में पांच किलो का IED bomb बरामद किया गया है। माओवादियों ने सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के लिए IED को प्लांट किया था और बताया जा रहा है कि नक्सल अभियान के तहत डीआरजी की पार्टी और बीडीएस बीजापुर की टीम ने ये बड़ी कार्रवाई की है। उन्हें अपने आप में एक बड़ा ये अचीवमेंट मिला है, बड़ी सफलता मिली है। जब टीम सर्चिंग के लिए निकली थी और समय रहते ही टीम ने IED को बरामद करके सफलतापूर्वक निष्क्रिय कर दिया है। ये बड़ी जानकारी बीजापुर से हम आपको दे रहे हैं। सुरक्षा बलों ने पांच किलो का IED बरामद किया है। डीआरजी और बम स्क्वाड की टीम ने इस IED प्लांट को डिफ्यूज किया है। भैरमगढ़ थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। देखिए, लगातार लाल आतंक इस तरीके की हरकत करके अपनी मौजूदगी दर्ज कराने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पे सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के लिए ये नाकाम कोशिश करता रहा है, जिसे हमारे सुरक्षा बलों ने उनकी कोशिश को नेस्तनाबूद कर दिया है। मुकेश ज्यादा जानकारी के साथ जुड़े हैं। मुकेश, एक बार फिर से यहाँ पे नक्सलियों की कोशिश को नाकाम कर दिया गया है। फिलहाल क्या हालात बने हुए हैं, क्या सर्चिंग ऑपरेशन अभी भी जारी है इलाके में? मुकेश, आपकी आवाज नहीं पहुंच पा रही है, आप प्लीज अनम्यूट करिए जरा। मुकेश, क्या आपकी आप मुझे सुन पा रहे हैं?
जी दीपिका।
जी जी जी, अपनी बात कंप्लीट करिए।
जी दीपिका, देखिए बिहार और झारखंड में चलाया जा रहा है एंटी नक्सल ऑपरेशन की वजह से माओवाद संगठन काफी हद तक कमजोर हो चला है, जिसकी वजह से माओवादियों के केंद्रीय कमेटी के द्वारा 22 दिसंबर को भारत बंद का आह्वान किया गया और इसी के मद्देनजर माओवादियों ने दक्षिण बस्तर के सुकमा और बीजापुर के इलाके में लगातार उत्पात मचाया, उपद्रव मचाया।
जी।
इसके बाद सुरक्षा बल के जवानों द्वारा इलाके की सघन सर्चिंग की जा रही है, एंटी नक्सल ऑपरेशन पर जवान निकाल निकल रहे हैं।
जी।
इसी के तहत जो है जब जवान भैरमगढ़ के बेलचर के इलाके में एंटी नक्सल ऑपरेशन पे सर्च पर थे, इसी दौरान जो है बीडीएस की टीम, जब भी एंटी नक्सल ऑपरेशन पर जवान जाते हैं तो बीडीएस की टीम बिल्कुल सामने होती है, क्योंकि माओवादियों द्वारा जो है इलाके में जमीन के नीचे मौत का सामान बिछाया जाता है, यानी कि प्रेशर IED बिछाया जाता है, जिसे डिटेक्ट करना इतना आसान भी नहीं होता।
बिल्कुल। जी।
मगर जवानों की सूझबूझ और सतर्कता की वजह से एक बड़ी अनहोनी टल गई। जवानों ने भैरमगढ़ थाना क्षेत्र के बेलचर का जो इलाका है, यहाँ पगडंडी जो रास्ता है जिसका इस्तेमाल अक्सर जो है जवान करते हैं, इस जगह पर माओवादियों द्वारा पांच किलो का IED जो कि कुकर में प्लांट किया गया था और वो प्रेशर स्विच IED था, और इसे जो है डिफ्यूज कर पाना इतना आसान नहीं होता, इसे ब्लास्ट कर ही डिफ्यूज किया जाता है। लिहाजा जवानों ने इसे डिटेक्ट किया।
जी
डिटेक्ट करने के बाद इसे ब्लास्ट कर डिफ्यूज कर दिया और कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि जवानों की सतर्कता और सूझबूझ की वजह से एक बड़ी अनहोनी, एक बड़ी घटना टल गई।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हमारे सुरक्षा बल जो है चौबीसों घंटे तैनात रहते हैं और लाल आतंक को धकेलने के लिए उनकी मुस्तैदी इस, इस कदर है कि वो जो कोशिश यहाँ पे नक्सलियों की रहती है उसे कहीं ना कहीं हर बार नेस्तनाबूद किया जाता है। हालांकि आज जो है भारत बंद का आह्वान भी किया गया, कितना असर देखने को मिल रहा है मुकेश?
दीपिका, अपना सवाल दोहराएंगे।
जी, आज नक्सलियों की तरफ से भारत बंद का आह्वान भी किया गया है, इसका कितना असर देखने को मिल रहा है?
जी देखिए दीपिका, आ, कल की बात करें, माओवाद संगठन द्वारा 21 दिसंबर की देर शाम करीब 6 बजे के आसपास भारत बंद के आह्वान के साथ ही इलाके में दहशत फैलाने के साथ ही आ, बंद का जो असर है वो व्यापक स्तर पर दिखे।
हम्म
लिहाजा माओवाद संगठन द्वारा सॉफ्ट टारगेट को निशाना बनाया जाता है। सॉफ्ट टारगेट में क्या होते हैं? सॉफ्ट टारगेट टारगेट में होते हैं आम लोग या फिर यात्री बस।
जी
तो माओवाद संगठन द्वारा कल देर शाम करीब छह से साढ़े छह बजे के बीच जो है आवापल्ली से रायपुर के लिए जो बस निकली थी, रॉयल ट्रेवल्स की बस थी, दुग्गईगुड़ा के करीब जो है माओवाद संगठन द्वारा इस बस को पहले रोक लिया जाता है, सारे यात्रियों को बस से उतार लिया जाता है और फिर उस उसका डीजल टैंक फोड़कर डीजल उस बस में डालकर जो है बस में आगजनी की वारदात को अंजाम दिया जाता है।
जी हम्म
उसके ठीक पांच मिनट बाद फिर एक खबर निकलकर आती है कि दुग्गईगुड़ा से ही करीब 22 किलोमीटर की दूरी पे स्टेट हाईवे पे एक ही सड़क पर जगदलपुर से बासागुड़ा के लिए जा रही जो कुशवाहा ट्रेवल्स की बस थी, इस बस में माओवाद संगठन द्वारा आगजनी की वारदात को अंजाम दिया जाता है।
जी
इतना ही नहीं बल्कि स्टेट हाईवे पर पेड़ गिराकर और साथ ही लकड़ी के लकड़ी इकट्ठा करके उस पर आगजनी की वारदात को अंजाम दिया जाता है। हम खुद घटना स्थल पर जब रवाना होते हैं तो ये सारी तस्वीरें।
बिल्कुल। कुल मिलाकर कुल मिलाकर मुकेश यहां पर देखिए ऐसी हरकतें करके वो अपनी मौजूदगी दर्ज कराने की कोशिश करते हैं, लोगों में भय का माहौल बने ऐसी उनकी मंशा रहती है, जिसको लेकर हमारे सुरक्षा बल लोगों के बीच जाकर एक कंफर्टेबल माहौल, एक सुरक्षित माहौल बनाने की कोशिश करते हैं। ऐसे में लोगों का क्या कहना है?
जी बिल्कुल दीपिका, आप सही कह रहे हैं कि इस तरह की वारदातों को अंजाम दे के माओवादी जो है इलाके में दहशत फैलाने की कोशिश करते हैं और अपने इस इन मंसूबों पे अक्सर माओवादी भी होते हैं।
जी
इस तरह के जो सॉफ्ट टारगेट होते हैं इन्हें निशाना बनाना बिल्कुल आसान होता है और चूंकि कहीं ना कहीं सुरक्षा बल के जवानों से भी चूक होती है।
जी
आपको बता दूं कि जिस जगह जिस जगह पर माओवाद संगठन द्वारा यात्री बस में आगजनी की वारदात को अंजाम दिया गया है, उस जगह से महज डेढ़ से दो किलोमीटर की दूरी पर सुरक्षा बल के कैंप स्थापित किए गए हैं। बावजूद इसके शाम साढ़े छह बजे, आप समझिएगा आधी रात भी नहीं बल्कि शाम साढ़े छह बजे माओवादी जो है स्टेट हाईवे में पहुंचते हैं।
हम्म
स्टेट हाईवे में पहुंच के यात्री बसों में आगजनी करते हैं और ये खबर बिल्कुल आग की तरह फैलती है कि सड़क तक माओवादी पहुंच रहे हैं, स्टेट हाईवे तक पहुंच रहे हैं, नेशनल हाईवे तक पहुंच रहे हैं।
जी
तो सुरक्षा बल के जवान कहाँ हैं, पुलिस कहाँ है और पुलिस का जो सूचना तंत्र है वो कहाँ है?
बिल्कुल
तो ऐसे में सवाल जो है सुरक्षा बल के जवानों पर भी उठता है, पुलिस की कार्य प्रणाली पर भी उठता है, सरकार के एंटी Naxal ऑपरेशन को लेकर किए जाने वाले तमाम दावों पर भी उठता है और इसके साथ ही माओवाद संगठन इन तमाम छोटी छोटी चूक का फायदा उठाकर इस तरह की वारदातों को अंजाम देते हैं, जिससे लोगों में दहशत का माहौल तो बनता ही है, इलाके में खौफ का माहौल बनता है और जिस तरीके से ये बंद का आह्वान करते हैं उसका भी असर देखने को मिलता है।
बिल्कुल। जी।
हालांकि माओवादियों के इस भारत बंद का असर जिला मुख्यालय।
बिल्कुल, हालांकि पिछली सरकार में जो है गृह मंत्री ने खुद तारीफ की थी कि क्योंकि हमने लाल आतंक जो है काफी हद तक पीछे धकेल दिया है और ये सरकार भी, विष्णुदेव सरकार भी पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है लाल आतंक के खात्मे के लिए। ऐसे में हम सभी को, लोगों को भी जो है डट कर मुकाबला करना होगा, तभी इसको जड़ से उखाड़ कर फेंका जा सकता है। फिलहाल विस्तार से जानकारी साझा करने के लिए मुकेश आर्य, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।